माइक नमबर एक पर वहाँ पर अगर कोई गैर मुस्लिम भाई हैं तो वह अपना सवाल कर सकते हैं माइक नमबर एक से मेरा नाम राकेश रंजन है मैं कठियार से हूँ इसलाम मेरे जहन में काफी दिनों से है और मेरे पिस टीवी कभी कभी देखा करता था और आप से काफी इंट्रेश हूँ तो एक सवाल मेरे दिमाग में ये आ रहा है कि क्या इसलाम कबूल करने पर साकाहारी को क्या मांसाहारी होना जरूरी है ये आम लोगों की जहन में है बाई साब का अच्छा सवाल है कि इसलाम कबूल करने पे क्या शाकाहारी को मांसाहारी वेजिटेरिन को नौन वेजिटेरिन होना फर्द है नहीं भाई साब इसलाम में गोश खाना फर्द नहीं है इसलाम में एक इनसान अच्छा मुसल्मान है सकता है सव फीसद शाकारी बनने के बाद वी इसलाम में फ़र्ज नहीं है तो मैं टाहे दिल से इसलाम को कबूल करना चाहता हूं माशालला और खुदा की पनाहों में जीना चाहता हूं माशालला आप मानते हैं कि खुदा एक है जी हाँ आप मानते हैं कि भुद्परस्टी गलत है गलत है मुर्ती पुजा गलत है एकदम गलत है आप मानते हैं कि मुम्म्मस सलल्लाव सललम आखरी पैगंबर है जी हाँ माशालला, आपको कोई भी जबरदस्ती कर रहा है, इसलाम कबूल करने के लिए, जी नहीं कोई जबरदस्ती नहीं, आप अपने मन से करना चाहते हैं, आपको कोई भी जबरदस्ती नहीं कर रहा है, कोई भी रिश्वत नहीं दे रहा है, रिश्वत किस चीज क्या देगा, मैं सब लोग के सामने पूलीस के सामने ही पूछ रहा हूं तो हक के बात के लिए डर क्या तो आप अपने दिल से करना चाहते हैं और गोश खाना इसलाम में फर्ज नहीं है फराइस बहुत कम है इसलाम में फराइस और हराम बहुत कम है लोग समझते बहुत चीज फर्ज है और एक किताब है क्या सत्तर मीजर सिन में बड़े गुना सत्तर तो ये सत्तर चीज़ में सत्तर जो में फर्द और हराम लिखा है उसके अंदर कुल मिला के और हुई है लेकिन में ये है तो इसके अंदर कहीं भी ने लिखा है का मत तो आप अपने खुशवाद से इसलाम कब्ल करना चाहते हैं जियां तो इन्शाला मैं हर्भी में कहांगा और आपोंसे दोराइए अशहदु अशहदु आस्वदु अल्लह इल्हा इल्लाह इल्लह इल्लह वह श्हदु वशदु अन्ना मुहम्मधन मुहम्मदन अब्दुहु वरुसुलुहु वरुसुलुहु मैं शहादत देता हूँ के अल्ला के अलावा कोई माबूद नहीं और मुहम्मद अले वसलम उसके पैगंबर और बंदे हैं बंदे हैं माशालला आप मुस्लिम हो चुके और आप जिन्दगी बर अगर शाकारी भी रहेंगे तो कोई हर्द नहीं है कोश खाना फर्द नहीं है और अल्हम्द लिल्ला आप कुरान मजीद का तर्जमा पढ़िए और मौगने से दर्खास करूँगा कि जितने भी गैर मुसलमान जो इसलाम कबूल कर रहें और नहीं भी कबूल कर रहें सब लोग को हो सके तो इन्शालला तर्जमा दीजिए कुरान मजीद का और उनको पढ़ने दीजिए और इन्शालला मैं दुआ करूँगा अल्ला समय ताला से कि आपको और हिदायत दे और इस दुन्या और आखरत में सबसे बहती जिन्दगी धन्यवाद आई ने जवाद